Welcome back traders and investors, एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल थिंक Finance में। चलिए शुरू करते हैं आज के इस एपिसोड को। इस एपिसोड में दोस्तों अपडेट लेने वाले हैं g r infraprojects limited का। चैनल पर नया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। देखिए market capitalisation wise mid cap size company है, आर ओ ई 18.9% पे है, एफिशिएंट साइड पे है डेफिनेटली। एंड अभी जो स्टॉक का पी है वो इंडस्ट्री पी से नीचे चला गया है। यहाँ पे अगर आप बिजनेस देखेंगे, ईपीसी जो बिजनेस है, इंजीनियरिंग प्रोक्योरमेंट एंड कंस्ट्रक्शन, उसका बिजनेस है यहाँ पे कंपनी का। एंड रोड्स एंड हाईवेज जो हैं 15 स्टेट में इस कंपनी ने डेवलप करे। तो देखिए ये तो इंफ्रास्ट्रक्चर बिजनेस तो वैसे भी हम लोग कम पसंद करते हैं क्योंकि इसके अंदर आपको लॉन्ग टर्म विजन रखना पड़ता है। अगर आप आज पोजीशन बना लेते हैं, स्टॉक प्राइस ऊपर नीचे निकल जाता है, टेंशन वाली बात होती है। उसके बाद दूसरी चीज़ ये होती है कि इन्हें रिजल्ट कितना मिलेगा, वो कितना सक्सेसफुल होता है प्रोजेक्ट। तो यार ये लंबी गेम है, ये हम लोग को, ये कंपनी तो इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी में हम लोग तो पैसा डालते ही नहीं है। खैर सेल्स की अगर हम लोग यहाँ पे आपसे बात करते हैं, देखिए सेल्स ग्रोथ है इस कंपनी के अंदर, वो एक बहुत ही पॉजिटिव फैक्टर है। बट ऐसी सेल्स ग्रोथ होने के बाद भी जो स्टॉक प्राइस है ऊपर के लेवल से यहाँ पे आप देखेंगे इक्कीस सौ रुपये के लेवल से नीचे आया, तो उसका मतलब ये है कि स्टॉक करेक्ट कर रहा है। एंड, uh, चार्ट्स पे भी अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं g r infraprojects के बारे में, तो आप इस चीज़ को समझें कि जो स्टॉक है, अगर आप यहाँ पर देखते हैं फ्री फॉल के अंदर जब भी स्टॉक नीचे जा रहा होता है तब तक हमें नहीं लगता है कि ऐसे शेयर के अंदर हाथ भी डालना चाहिए, क्योंकि देखें यहाँ पे हाथ डालेंगे किस लेवल तक चला जाएगा कोई गारंटी नहीं है, कोई कुछ पता नहीं है। और आप एक, मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, इससे आपको हमेशा ट्रेंड का पता चल जाएगा। जब भी स्टॉक हायर लोज बनाता हो, नीचे जा रहा हो ना, वैसे फाइव ट्रेंड, फाइव बार मानते हैं, अगर ऐसा बनाए तो उसे डाउन ट्रेंड माना जाता है। तो बहुत अच्छी चीज़ है, इसको आप नोटिस करिएगा थोड़ा सा भी, तो आपको ये चीज़ क्लियरली समझ में आएगी। तो ऐसे स्टॉक से इस समय बिल्कुल दूर रहना चाहिए, ये बड़े खतरनाक स्टॉक होते हैं जब तक अपनी सही वैल्यूएशन पे नहीं आते। अगर आप सेल्स देखेंगे, सेल्स ग्रोथ है यहाँ पे 8000 करोड़ के अंदर अगर 832 करोड़ का नेट प्रॉफिट बना रही है कंपनी, तो that is good, that is a healthy sign. But वही जैसा हम लोगों ने बताया कि हम लोग की आइडियोलॉजीज नहीं मैच करती है, मतलब हम लोग इंफ्रा बिजनेस के अंदर पैसा डालते ही नहीं है। सेकेंडली शेयर होल्डिंग पैटर्न पे अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो अभी क्या होगा कि जो प्रमोटर्स हैं उनको स्टेक सेल ऑफ करना ही पड़ेगा, 75 तक जो है उन्हें वहां तक आना ही पड़ेगा। अब वो 75% की लिमिट तक अगर आ रहे हैं प्रमोटर्स तो आपको एक सेलिंग प्रेशर भी जो है मार्केट के अंदर देखने को मिलेगा। तो वो एक और फैक्टर है जो कंट्रीब्यूट करेगा डाउन साइड को ही। तो अभी स्टॉक से दूर रहें। देखिए ऊपर के लेवल पे अगर आपने बाय करा हुआ है स्टॉक को तो मुझे नहीं लगता आपको एवरेज करना चाहिए। मैं आपकी जगह होता तो शायद एक बेटर अपॉर्चुनिटी मार्केट में ढूंढता, क्योंकि मुझे यहाँ पे एक, अ, छोटी सी तो सर्टिनिटी ही नजर आ रही है कि शॉर्ट टर्म के अंदर तो जो है स्टॉक नीचे जाता हुआ ही नजर आ रहा है। तो मैं ये करता अगर मैं आपकी जगह पे होता और मैंने ऊपर के लेवल पे बाइंग करी होती। एंड, अ, एक लेसन हमेशा याद रखता कि देखें अपने स्टॉप लॉस के साथ में स्ट्रिक्ट रहें एंड जो ट्रेड्स आप स्विंग ट्रेड पर्पज से ले रहे हैं उसमें स्टॉप लॉस के साथ में स्ट्रिक्ट रहे। इन्वेस्टमेंट के हिसाब से कर रहे हैं तो मुझे लगता है कि वो आपका आइडियोलॉजी है कि आप ऐसे बिजनेस को पसंद करते हैं, इंफ्रा बिजनेस को पसंद करते हैं। हम लोग इंफ्रा बिजनेस में ज़्यादा हाथ नहीं डालते। उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा अगर पसंद आया तो। फिर मिलेंगे नए एपिसोड के साथ में, तब तक के लिए शुक्रिया एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।